नमस्कार, आप देख रहे हैं सैयर का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं पटना प्रदेश कार्यालय में हूँ। मेरे साथ हिमराज साहब प्रवक्ता हैं, NITISH KUMAR के बेहद करीबी प्रवक्ताओं में एक हैं, साथ ही बड़ा कर्मठ प्रवक्ता माने जाते हैं, अधिवक्ता भी हैं और JDU के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर इन्होंने कर दिया है। आज हम इनसे समझने का प्रयास करेंगे कि NDA के जो बड़े बड़े नेता हैं, चाहे रामदास अठावले हों चाहे रघुवर दास हों, सभी NITISH KUMAR पर जब बिहार आते हैं या बिहार से बाहर होते हैं, चर्चा का केंद्र वर्तमान परिस्थिति में NITISH KUMAR बने हुए हैं। आखिर NDA की क्या मजबूरी है कि सभी लोग NITISH KUMAR को NDA में शामिल करना चाहते हैं? हिमराज साहब,
देखिए, जिस व्यक्ति की चर्चा कर रहे हैं, बिहार के काया पलट करने वाले, बिहार की तस्वीर और तकदीर बदलने वाले, और यूँ कहें कि दिन रात जगकर बिहार के पूरे आवाम के लिए जो उन्होंने काम किया है और काम करके जो परिवर्तन हुआ है बिहार के अंदर और बिहार के प्रति जो नज़रिया दूसरे राज्यों में लोगों का बदला है, ये सबका श्रेय आदरणीय मुख्यमंत्री श्री NITISH KUMAR जी को जाता है। और इसमें कहीं कोई शक नहीं कि NITISH KUMAR जी अपने कर्तव्यों के प्रति कितना ईमानदार हैं। आज तक किसी की उंगली, किसी को उंगली उठाने का मौका नहीं मिला। बात रही विपक्षी दलों की, तो ये यूँ कहिए कि जिन जिन लोगों ने NITISH KUMAR जी के साथ काम किया है, तो जो इनका काम करने का जो तौर तरीका रहा है, जो इनका व्यवहार कुशल जो रहे हैं, किसी को इनके प्रति कोई शिकायत नहीं हो सकती है, बशर्ते कि कोई द्वेष और द्वेष की भावना नहीं। उधर भारतीय जनता पार्टी या उनके सहयोगी दलों के द्वारा आपका जो सवाल की बार-बार NITISH KUMAR जी की चर्चा करते हैं,
और NDA में बुलाना चाहते हैं, स्वागत कर रहे हैं।
आ, तो देखिए, ये तो तय बात है कि NDA के साथ लंबे समय तक नीतीश बाबू रहे, लेकिन जब से NDA से बाहर हुए, NDA को सब कुछ अब याद आने लगा है। यानी यूँ कहें कि उनके पैर के तले जमीन खिसक गई है। और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये रहा कि जो भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दलों ने जो पाप किया, नौ साल पहले भारत की जनता से वोट लेने के लिए झूठे झूठे और लुभावने वादे किए, सरकार बनाई, सरकार बनने के बाद जनता के लिए उन्होंने कुछ काम नहीं किया, चाहे वो रोजगार के सवाल हो, चाहे महिलाओं के आबरू अस्मिता की रक्षा के सवाल हो, उनके भागीदारी का सवाल हो, या महँगाई पर लगाम लगाने का सवाल हो, लोकतांत्रिक प्रणाली के सुरक्षा का सवाल हो, सामाजिक न्याय की धारा को आगे बढ़ाने का सवाल हो, सारे मुद्दों पर ये फेल हो चुके हैं। किसानों के मुद्दे पर आपने देखा कि किस तरह से किसानों को लंबे समय तक कड़ा आंदोलन करना पड़ा। तो इस तरह से सारे मुद्दों पर जो इन्होंने वादे किए थे जनता के साथ, सब पे फेल हो गए। और आज की तारीख में ऐसी हालत हो गई है, सामने 2024 में चुनाव है, लेकिन जनता के बीच उपलब्धि के नाम पर बताने के लिए इनके पास हाथ में कुछ भी नहीं है। जनता कर रही है सवाल इनसे कि आपने नौ साल में जो किया है उसका जवाब दीजिए, तो इनके पास कोई जवाब भी नहीं है। तो अब इधर उधर छटपटाहट में ये लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं और इधर उधर से जुगाड़ कर रहे हैं, लेकिन 2024 में इनका सफाया तय है और 2024 में भाजपा मुक्त भारत बनेगा। और आप देख रहे हैं कि किस तरह से इंडिया जो आगे मजबूती के साथ बढ़ रहा है और निश्चित रूप से जो आज की जो सरकार है जिससे जनता पूरी तरह से नाखुश है, जनता वैकल्पिक व्यवस्था चाहती है, तो जनता के लिए वैकल्पिक व्यवस्था के लिए निश्चित रूप से इंडिया एक कारगर कदम साबित होगा। और उसमें NITISH KUMAR जी जिनके लिए ये लोग बेचैन हैं, तो मेरा साफ कहना है ये लोग किए हैं पाप, पाप किए हैं तो पाप का भोगी ये लोग बने, बाकी दूसरे लोग क्यों बने? तो NITISH KUMAR जी ने देखा कि जो अब नौ साल में इन्होंने कोई काम नहीं किया, तो निश्चित रूप से हमें इन लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए। जनता की जो मांग है, जनता की जो भावना है, उसका कदर करते हुए, और चूँकि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बिहार की धरती पर आकर उन्होंने कहा कि हम क्षेत्रीय दलों की भूमिका, उनके अस्तित्व को समाप्त कर देंगे, तो ये बहुत सारे कारण हैं। और आज के तारीख में जो नीतीश बाबू का जो पहल रहा, प्रयास रहा विपक्षी एकता की मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए, तो आज उस मुहिम को मुकाम तक पहुंचा रहे हैं और आज इंडिया के रूप में सामने है, देश के सामने है। तो देश के सामने बड़ी चुनौती है कि देश का संविधान खतरे में, लोकतांत्रिक प्रणाली खतरे में, सामाजिक न्याय की धारा खतरे में और महिलाओं के आबरू और अस्मिता खतरे में, किसानों के सवाल हैं बड़े, उन सवालों को लेकर के इंडिया जो है निश्चित रूप से भारतीय परिवेश में देश की जनता के सामने विकल्प के रूप में सामने खड़ा है।
तो आप सुन रहे थे हिमराज राम प्रवक्ता JDU, क्यों NITISH KUMAR NDA के लिए जरूरी है और क्यों NDA से NITISH KUMAR बाहर हो गए, दोनों प्रश्नों का जवाब इन्होंने दे दिया सीएन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। हमारे सहयोगी सन्नी मिश्रा के साथ कौशलेंद्र, पटना से।